साथियों आपके जीवन में निरंतर ऐसे लोग भी आएंगे जो आपको प्रोत्साहित नहीं बल्कि हतोत्साहित करते रहेंगे यह नहीं हो सकता है और यह तू नहीं कर सकता यार तू सोच तेरा काम नहीं है यह कैसे होगा अरे इसमें तो यह दिक्कत है यह तो संभवी नहीं है अरे इस तेरी की बाते लगातार आपको सुनने को मिलती होगी दिन में दस लोग ऐसे मिलते होंगे जो निराशान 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 के बाते करते होंगे और ऐसी बाते सुनकर के आपके कान भी ठक गयोंगे, लेकिन आप खुद पर भरोसा करते हुए आगे बढ़ियेगा, अगर आपको लगता है कि आप जो कर रहे हैं वो ठीक है, देश के हित में हैं, वो नयवचित तरीके से किया जा सकता है, तो उसे हासिल करने के लिए अपने प्रयासों में कभी कोई कमी मत आने देगी है, मैं आज आपको एक और उद्धान भी देना चाहता हूँ, साथ जो खादी को लेकर, हमारी हाँ खादी को लेकर, जो एक बाता माने लेकि मेरा तरह उठा था, मैं तरह उठाईत रहा हूँ, मैं उसके, जब मैं गुजरात में ये सरकारों के रास्ते पर तो नहीं था, तब मैं एक सामाजी काम करता था, कभी राजनेटी कारकब्दा गरूप में काम करता था, खादी पर हम गर्व करते हैं, चाहते हैं, खादी की प्रतिविद्धता, खादी के प्रति जुकाओ, खादी के प्रति लगाओ, खादी की प्रसीदी, ये पूरी दुनिया में हो, ये मेरे मन में हमेशे रहा करता, जब मैं वहां का मुख्यमंत्री बना, तो मैंने भी खादी का खूब प्रचार प्रशार करना शुद किया, दो अक्तुबर को मैं खूद बाजार में जाता था, खादी के स्टोर में जागे खूद कुछ नगुछ खरीदता था, मेरी सोच बहुत पॉजिटिव थी, नियत भी अच्छी थी, लेकिन दूसरी तरफ कुछ लोग हतोत्साइद करने वाले में मिलते थे, मैं जब खादी को आगे बढ़ाने के बारे में सोच रहा था, जब कुछ लोगों से इस व्यार में चर्चा की, तो उनका कि खादी इतनी बोरीं है, और इतनी अनकुल है, आखिर खादी को आप हमारे आज के यूद के प्रमोट कैसे कर पाएंगे, यही सुनता था, आप सोची है, किस तरह के सुजाओं मिलते थे, ऐसी ही निराशाबादी अप्रोच की वज़ा से हमारे याँ, खादी के रिवावल की सारी possibilities, मन में ही मर चुकी थी, समार्त हो चुकी थी, मैंने इन बातों को किनारे किया, और सकारात्मा सोच के साथ आगे बढ़ा, दो हजार दो में, मैंने पोर बंदर में, मात्मा गांधी ची की जन्म जिन्टी के दिन, गांधी ची की उस जन्म सली में ही, खादी के कपड़ों का ही एक फैशन सो प्लान किया, और एक युनिवर्सिटी के यंग स्टूडन्स को ही इसके जिम्मेवारी दी, फैशन सो तो होते रहते हैं, लेकिन खादी और यूथ, दोनों ने मिलकर, उस दिन जो मजमा जमा दिया, उन्होंने सारे पुर्वग्रहों को द्वस्त कर दिया था, नवजवानों ने कर दिया था, और बाद में उस इवन की चर्चा भी बहुत हुई थी, और उसमें मैंने एक नारा भी दिया था, कि आज़ा कि दिन के पहले, खादी फोर नेशन, आज़ादी के बाद, खादी फोर फैशन, लोग हरान थे, कि खादी कैसे फैशनेबल हो सकती है, खादी कपड़ों का फैशन सो कैसे हो सकता है, और कोई ऐसा सोच भी कैसे सकता है, कि खादी और फैशन को एक साथ ले आए, साथियों, इसमें मुझे बहुत दिकत नहीं आई, बस सकारात्वक सोच ने, मेरी इच्छा सकती ने, मेरा काम बना दिया, आज जब सुनता हूँ, कि खादी स्टोर से, एक एक दिन में, एक एक करोड रुपे की बिक्री हो रही है, तो मैं अपने वो दिन भी याद करता हूँ, दोस्तों, आपको जानकर हैना नहीं होगी, और यह आखणा याद रखिया आप, साल 2014 के पहले, 20 वर्सों में, 20 वर्सों में जितने रुपे की खादी की बिक्री हुई थी, उससे जानदा की खादी, पिछले 6 साल में बिक्री हो चुकी है, कहां 20 साल का कारोबार और कहां 6 साल का कारोबार, सात्यों, लखनों उनिवर्सिटी केंपस के ही कभी वर्ट, प्रदीप ने कहां है, आपकी की उनिवर्सिटी इसी मैदान की कलम से निकला है, प्रदीप ने कहां है, कभी-कभी खुद से बात करो, कभी-कभी खुद से बात करो, कभी खुद से बोलो, अपनी नजर में तुम क्या हो, ये मन की तराजू पर तोलो, ये पंक्तियां अपने आप में, विद्यार्थी के रुप में, शिक्षक के रुप में, या जनप्रतीदी के रुप में, हम सभी के लिए एक प्रकार से गाइडलाइन्स हैं, आज कल की भागदोड भरी जिन्दगी में, खुद से साक्षात का, खुद से बात कर रहे हैं, आत्ममंधन करने की आदत भी छूड़ती जा रही हैं, इतने सारे डिजिटल गैजेट्स हैं, इतने सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, वो आपका समय चुरा लेते हैं, छिन लेते हैं, लेकिन आपको इन सब के बीश अपने लिए समय छिनना ही होगा, अपने लिए समय निकालना ही होगा, साथियो मैं पहले एक काम करता था पिछले 20 साल से तो नहीं कर पाया क्योंकि आप सबने मुझे ऐसा काम दे दिया है कि मैं उसी में लगा रहता हूँ लेकिन जब मैं शासनी व्रवस्ता में नहीं था तो मैं मेरा एक कारकम होता था हर साल मैं मुझसे मिलने जाता हूँ उस कारकम का मेरा नाम था मैं मुझसे मिलने जाता हूँ और मैं पात दिन साथ दिन ऐसी जगह पे चला जाता था जहां कोई इंसान नहीं हो पानी की थोड़ी सुविदा मिल जाए बस मेरे जीवन का वो पल बड़े बहु मुल्य रहते थे, मैं आपको जंगलों में जाने के लिए नहीं कह रहा हूँ, कुछ तो समय अपने लिए निकालिए, आप कितना समय खुद को दे रहे हैं, ये बहुत महतोपुआ है, आप खुद को जाने, खुद को पहचाने, इसी दिश समय सोचना जरूरी है, आप देखिए क्या, इसका सीधा प्रभाव आपके सामर्थ पर पड़ेगा, आपकी इच्छा शक्ति पर पड़ेगा.